बच्चों की खरीदी बिक्री के मामले में मुख्य महिला आरोपी और उसका पति पुलिस के हाथ लग गया है। आपको बता दें कि इस मामले में फरार प्रजापति दंपत्ति को कोटा से गिरफ्तार कर nagpur लाया गया। घटना के बाद अंतर्राज्यीय स्तर पर फैले इस गिरोह के और भी नए खुलासे होने की संभावना सीपी अमितेश कुमार ने जताई है।
अगवा कर बच्चों की बिक्री करने के मामले में पुलिस ने इससे पहले तीन आरोपियों को अदालत में पेश किया था, जहां से उसे कलमना पुलिस ने पीसीआर में लिया। आपको बता दें कि इस मामले में अभी तक सात आरोपियों की गिरफ्तारी हुई थी। इस घटना के बाद से ही अंतर्राज्यीय स्तर पर फैले इस गिरोह के और भी नए मामलों का खुलासा होने की संभावना जताई जा रही थी। आखिरकार मंगलवार को और चार बच्चों की ट्रैफिकिंग के मामले सामने आए हैं, जिनमें तीन बच्चे खुद प्रजापति दंपति के ही हैं। उन्होंने महाराष्ट्र में अपने ही बच्चों को बेचने की जानकारी दी।
हो, चाइल्ड ट्रॅफिकिंग केसमध्ये जे, अ, पूर्वी, अ, केस झाली होती आणि त्यामध्ये दोन, अ, फ-, जे मुख्य आरोपी होते ते कोटा पोलीसची मदतनी तिथे त-, ताब्यात घेण्यात आला होता। आतापर्यंत जे आरोपी सगळे अटक आहेत त्यांचे तपासामध्ये आतापर्यंत चार आणखी मुलांचे ट्रॅफिकिंग झाले असल्याची कळलेले आहे। आता काही दोन प्रकरण, अ, भंडारा जिल्ह्याचे वरून झालेली आहे आणि काही, अ, मध्य प्रदेशचे पण काही ठिकाण आहे। आतापर्यंत एक मुलांना रिकवर करण्यात आलेली आहे, बाकी इतर तीन मुले जे आयडेंटिफाईड आहे त्यांना पण रिकवर करण्याची प्रक्रिया सुरू आहे। यापैकी जे चारपैकी जे तीन मुले आहेत ते जे आरोपी प्रजापती होते त्यांनीच, त्यांचेच तीन मुलांना, मु-, मुलांना त्यांनी महाराष्ट्रात आणि, अ, मध्य प्रदेशात विकलेली आहे आणि एक दुसरा मुलाचे पण निष्पन्न झालेली आहे। यामध्ये आणखी मुले वेगवेगळे भागाचे, काही महाराष्ट्राचे या परिसराचे असतील, छत्तीसगड, मध्य प्रदेश आणि राजस्थान या ठिकाणी आणखी बारकाईने तपास सुरू आहे की काही आणखी मुलांची खरेदी विक्री झालेली आहे किंवा।
इस मामले में अगवा कर बच्चों की खरीदी बिक्री के मामले में मुख्य आरोपी भी पुलिस के हाथ लग गए हैं। उन्हें बालाघाट जिले के लालबर्रा से गिरफ्तार कर nagpur लाया गया था। गिरफ्तार आरोपियों में घटना की मुख्य सूत्रधार श्वेता रामचंद्र सावले और श्वेता खान मकबूल खान मध्य प्रदेश के बालाघाट जिला अंतर्गत लालबर्रा तथा योगेंद्र प्रजापति और उसकी पत्नी रीटा प्रजापति कोटा राजस्थान निवासी को हिरासत में लेकर पुलिस उनसे कड़ी पूछताछ कर रही है। INBCN NEWS के लिए वीडियो जर्नलिस्ट अखिलेश भारद्वाज के साथ रूपा पंडित की रिपोर्ट।